Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करेंगे हम Filters की। अगर हम गूगल पर जाते हैं और सर्च करते हैं Filters, तो हमें इस तरह के काफ़ी सारे डायग्राम्स दिख जाते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट या कह लीजिए सबसे कॉमन तीन हैं low pass filter, high pass filter और बैंड पास फिल्टर, राइट। ये तीनों को समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एग्जैक्टली ये होते क्या है। यहाँ पर मेरे पास एक म्यूजिक का ट्रैक है जो हम थोड़ी ही देर में सुनेंगे। जब हम बचपन से ही देख रहे हैं, कोई स्पीकर घर पे लेकर आते हैं या गाड़ी में देखते हैं, वॉल्यूम के पास हमारे पास दो बटन्स होते हैं, बेस और ट्रेबल। अब ये बेस क्या है? अगर हम फ्रीक्वेंसी की टर्म में बात करें तो बेस है मेरी लो फ्रीक्वेंसी और ट्रेबल है मेरी हाई फ्रीक्वेंसी। किस तरह से? मैं यहाँ जाता हूँ मिक्सर में और मैं यहाँ पर एक लेता हूँ फ्रूटी पैरामेट्रिक EQ 2। ये एक Equalizer है, एक फिल्टर ही है और हम देखेंगे किस तरह से ये काम करता है। मैं जैसे ही इसके ऊपर अपने माउस का पॉइंटर मूव करता हूं, आप यहां पर हिंट पैनल के अंदर देखेंगे कि ये देखिए 180 हर्ट्ज, 72 करते करते मैं एकदम 23, 22 और 20, अब ऊपर देख सकते हैं 20 हर्ट्ज। और मैं लेफ्ट लेकर जाऊंगा तो गॉन। और जिस तरह से मैं राइट जाता रहूंगा, आप देख रहे हैं 700, 800 और बढ़ते बढ़ते हो गया वो 46 करते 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 आप देख रहे हैं 18,000, 19,000 और ये 20,000 हर्ट्ज। हिंट पैनल में देखिए, राइट। और जैसे ही मैं राइट गया, खत्म। यानी कि इसके कहने का मतलब ये है कि हमारी जो कैपेबिलिटी है हमारे कानों की, ह्यूमन ईयर की, वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज है। हम इस फ्रीक्वेंसी रेंज के बीच की साउंड्स ही सुन सकते हैं, बीच की फ्रीक्वेंसी ही सुन सकते हैं, 20 के नीचे नहीं, 20,000 के ऊपर नहीं। ऑब्वियसली किसी आइडियल कंडीशन के अंदर हम डेफिनेटली 20 से थोड़ा बहुत नीचे या कभी 20,000 से ऊपर शायद सुन भी पाएँ, लेकिन आम जीवन में अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे ही हम 25, 26 इस एज को क्रॉस करते हैं, हम 20 तो क्या 22-23 भी कभी-कभी हमें सुनना बंद हो जाता है। वो चलिए और बात है, राइट। ये सबकी एक रेंज है सुनने की। फॉर एग्जांपल अगर हम डॉग की बात करें, आप सर्च करेंगे डॉग विसल आती है, वो पचास, अ, पचपन हज़ार हर्ट्ज तक वो साउंड प्रोड्यूस करती है, जो डॉग्स को सुन जाती है पर इंसानों को शायद नहीं, अगर वहाँ पर रेंज सेट कर रखी हो। फेयर इनफ। अब मैं यहाँ पर जाता हूँ, ये जो हिस्सा है मेरा, आप देख रहे हैं 100 हर्ट्ज, 60, जितना भी हिंट पैनल में मैं लगातार देखता रहूंगा, राइट। यहाँ पर भी ये बता रहा है 63 है, 136 है। ये मेरी लो फ्रीक्वेंसी है, ये मेरी बेस है। मैं राइट क्लिक करूंगा, रीसेट, वापस वो आ जाएगा। और जो ये हिस्सा है ये मेरी हाई फ्रीक्वेंसी है। अब ये चीज़ क्या है? लो यानी बेस, हाई यानी तीखी फ्रीक्वेंसीज मेरी ट्रेबल। जब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो एक बेसिक यहाँ पर फिल्टर मुझे यहाँ पर भी दिया गया है, जिसके अंदर मेरे पास तीन बैंड दिए गए हैं, लो बैंड, मिड और हाई।
हम अगेन उस डायग्राम पे जाते हैं। लो है, एक हाई है, एक बैंड है, क्या है आइए देखते हैं। अगर मैं लो पास की तरफ जाऊं, यानी कि मेरी लो फ्रीक्वेंसीज पास हैं और मेरी हाई जो है वो कट हो गई हैं, ठीक है। मैं इस डायग्राम को देखता हूं, लो मेरी पास है, हाई को मैंने कट कर दिया है, राइट। ऑलमोस्ट सेम सेम डायग्राम बन रहा है। देखते हैं क्या इंपैक्ट पड़ता है। साउंड सुनते हैं एक बार। आप देख रहे हैं जैसे ही हाई मैं डाउन या अप करता हूं, अब जो तीखी फ्रीक्वेंसीज हैं वो कम या ज़्यादा सुननी शुरू हो जाती हैं। सेम मैं बात करता हूं मेरे हाई पास फिल्टर की, यानी कि हाई फ्रीक्वेंसीज मेरी पास, लो फ्रीक्वेंसीज हो गई कट। देखते हैं, लो को किया कट, अगेन वही डायग्राम बन रहा है, ठीक है। राइट क्लिक रीसेट, एक बार सुनते हैं कि क्या साउंड में फर्क आएगा। आप देख रहे हैं जैसे ही मैं कट करता हूं, बेस जो है लो फ्रीक्वेंसीज बेस वो कट हो जाती है, राइट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, मैं थोड़ा बैंड उठा दूंगा, लो और हाई दोनों को बंद कर दूंगा तो बैंड पास फिल्टर बन जाएगा, थोड़ी सी टेलीफोनिक साउंड वो होनी शुरू हो जाएगी। पर मुझे और डिटेल्स चाहिए, और डिटेल्स, ठीक है। मैं यहाँ जाता हूँ और मैंने कहा एक पैरामीट्रिक EQ जिसके अंदर मुझे और सारे बैंड्स मिल गए, right. Low mid, mid, high mid, highs, किसी को मैंने तीखा करना है, कोई साउंड थोड़ी डाउन करनी है, कोई अप करनी है, अलग अलग फ्रीक्वेंसीज। मैंने कहा नहीं और डिटेलिंग चाहिए, और डिटेलिंग चाहिए तो ठीक है, फ्रूटी पैरामीट्रिक EQ। अब ये क्या है आइए देखते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, जैसे ही मैं लो फ्रीक्वेंसीज अप या डाउन करूंगा बेस बढ़ती या घटती जाएगी। जैसे ही मैं हाई अप या डाउन करूंगा जो तीखी फ्रीक्वेंसीज है, हार्श फ्रीक्वेंसीज है, एयर है जो, वो कम या ज़्यादा होती रहेगी। बीच वाली किसी भी मैं बैंड को बूस्ट करूंगा या अटेनुएट करूंगा, अप या डाउन करूंगा मतलब, तो देखिएगा साउंड में क्या फ़र्क आता है। फिर आपको पता लगेगा कि Filters और EQ की कितनी इंपॉर्टेंस है Music Production में और मिक्सिंग में। राइट, लो कट किया, बेस एकदम बंद, बूस्ट किया तो काफ़ी बेस आ गई। हाइज देखते हैं, बीच में कोई बैंड देखते हैं, तो कितनी इंडिपेंडेंसी आ जाती है अलग अलग बैंड्स को अगर हम अप या डाउन कर रहे हैं अलग अलग Filters यूज कर रहे हैं, तो इस तरह से बहुत अच्छा। और अगर एग्जैक्टली मैं रेप्लिकेट करना चाहूँ, low pass, band pass, high pass, ये जितने भी हैं, नॉच कैसे होगा, मैं यहाँ जाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, टाइप, यहाँ पर मेरे पास अलग अलग दिख रहे हैं। मैंने कहा हाई पास, क्लिक किया तो हाई पास और लो कट, एग्जैक्टली वही high pass, high pass, low cut, right, exactly same diagram बन गया। अब इसको मैं जहां तक आगे मूव करता जाऊंगा, 140, 164, इसका मतलब है 164 हर्ट्ज तक ये कट कर दे, नीचे की सारी जो लो फ्रीक्वेंसीज हैं वो बंद हो जाएं और सिर्फ हाई रह जाए, हाई पास, राइट। और ये जो पॉइंट है जहां से वो कट हुआ है उसे हम बोलते हैं कट ऑफ। आने वाले समय में आपको काफ़ी सारे सिंथेसाइजर्स पे और बहुत सारे मिक्सिंग यूनिट्स पे एक नॉब दिखेगी, कट ऑफ नॉब। वो कट ऑफ क्या होगी, जहां से ये कट किया है, यानी कि ये, ये नॉब कट ऑफ। मैं कट करता गया, 219 हर्ट्ज तक कट हो गया, यानी कि 219 के नीचे वाली फ्रीक्वेंसीज कट हो गई हैं। अब जब वो कट हुई हैं, राइट क्लिक करते हैं, वो किस ऑर्डर पे, स्टीप कितना टाइट होना चाहिए, एकदम टाइट। मैंने कहा नहीं ज़्यादा नहीं, चलिए मैं थोड़ा सा इसे जेंटल रखता हूँ, थोड़ा जेंटल हो गया। तो किस हिसाब से आप उसकी स्टीप रखना चाहें कटिंग की, वो यहाँ से आप कर सकते हैं। अगर मैं लो पास की तरफ जाना चाहूँ, यानी कि हाई कट, मैं यहाँ जाता हूँ, टाइप पे जाता हूँ, लो पास, लो कट हो जाएगा। इसको कहीं से भी मैं बूस्ट कर सकता हूँ, अटेन्यूएट कर सकता हूँ, राइट। साउंड पे काफ़ी फ़र्क आता है। ओवरऑल जब हम मिक्सिंग की बात करते हैं, मेरे वोकल्स, वोकल्स कहीं रिकॉर्ड हो रहे हैं, किस तरह की हार्श फ्रीक्वेंसीज हैं, कौन से सप्तक पे गाया गया है, उस हिसाब से हम किसी भी सिंगर की आवाज़ को बूस्ट करते हैं या कट करते हैं। EQ यहाँ काम आता है। गिटार की बात हो गई, सारंगी की बात हो गई, ड्रम्स की बात हो गई, ओवरऑल मिक्सिंग और फाइनली मास्टरिंग के दौरान भी EQ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप ये मानकर चलिए, दुनिया की कोई भी प्रोजेक्ट फाइल म्यूजिक की ऐसी नहीं है जिसमें EQ या Filters यूज़ ना हुए हों। प्रैक्टिस कीजिए, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.